क्या आपको पता है कि iPhone में Dual SIM या फिर SD card क्यों नहीं होता क्या reason है कि इतने मेंगे phone में भी कुछ नहीं होता है तो iPhone में SD card, Memory card इसलिए नहीं होता है क्यूंकि आपको पता ही होगा कि Memory card का जो internal storage होता है वो mobile में भी होता है इसलिए वो बहुत fast होता है और जो external card होता है वो थोड़ा slow होता है तो market में बहुत tap के SD cards available होते है घटिया quality, अच्छा quality और Apple company को यह सभी बात का पता है कि iPhone में हो कोई 300-400 रूपे का SD card ले लिया कोई सस्ता वाला तो वो iPhone का phone slow चलेगा और phone slow चलेगा तो नाम तो iPhone बनाने वाली company अगर एपल का ही खराब होगा, SD card slow है बड़ लोग टीपिकली बोलते है phone ही काम नहीं कर रहा तो इसलिए अगर किसी को ज्यादा space requirement है तो वो ज्यादा space वाल iPhone ले ले ज्यादा internal storage वार iPhone ले ले और यही reason है कि आज तक SD card का option क्यों नहीं मिला उसके बाद और एक facts की बात करते है कि phone में dual sim क्यों नहीं होता तो iPhone में dual sim इसलिए नहीं होता है क्योंकि पहली बात company का दावा है कि phone जितना पतला हो उतना अच्छा model लगेगा तो वो जो second sim card का चगा है वो बहुत space खाता है और वो phone को designing का innovation होता है उसमें वो बाधा होता है दूसरी बात ज्यादातर लोग एक ही sim card यूज करते है foreign country की तरह इंडिया में भी अगर maximum लोग ज्यादातर एक ही sim card यूज करते है और सबसे main bag एक अजीब सी बात है आप सुनो sim card की जो technology होती है mobile में वो actually e-sim मतलब की software से भी किया जा सकता है sim का ये technology possible है और apple company को बाते पता है इसलिए हो physical sim वाले drama को बड़ावा नहीं देता है क्योंकि e-sim में जो है इससे क्या होता है कि mobile के अंदर manufacture पहले से ही एक chip बना कर देता है जो कि उस चीज में आप कोई भी number assign कर सकते हो मतलब कि mobile के अंदर पहले से ही sim जैसा कुछ रहेगा आपको बहार से लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और वो बहुत छोटा सा होगा क्योंकि वो mobile के अंदर ही है mobile के बाकी के पाटसी तरह तो technology अच्छे तरीके से बढ़े और ये 2-3 sim की जगह खाने वाला जो है उससे खतम किया जाए और यही रिजन है कि आइफोन ने कभी dual sim वाले idea की support नहीं किया तीसरा effect यह है कि celebrities हमेशा आइफोन क्यों योज़ करते है तो पहला answer solve कि मैं rich और powerful हूँ दूसरा reason fresher लोग accept करते है celebrity के पास आइफोन होगा और तीसरा जो serious reason है वो है security आइफोन जो वो बाकिस operating system के मुकाबले बहुत ज्यादा safe और secure है इसलिए ज्यादा तर लोग आइफोन का इस्तमाल करते है जैसे कि कोई भी celebrities, sportsmen, political people और कुछ बड़े अधिकारी तो दोस्तों यह थी आइफोन के बारे में कुछ सची बाते तो एसी ही facts से चूड़ी बाते जानने के लिए हुमारी चैनल facts दुनिया को like, share और subscribe चरूर करना Thank you